assalamoalaikum। तो आज मैं आप लोगों के साथ zinger burger की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि मैंने अपने हिसाब से बहुत ही कस्टमाइज़ करके बनाई है। लेकिन ये बाहर से भी बहुत ज़्यादा मज़े की रेसिपी है, बिल्कुल आउटस्टैंडिंग बनते हैं बर्गर। मैंने इसमें मलाई भी यूज़ की है, जिसके वजह से ये जो बर्गर का टेस्ट है बिल्कुल एलिवेट हो जाता है और और भी मज़े का लगता है। तो आप ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को, बहुत ही मज़े की है। तो चलो शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो मैंने यहाँ पर ले लिया आधा किलो चिकन, ये ब्रेस्ट के पीसेस लिए हैं मैंने, आप चाहो तो thighs भी ले सकते हो। मैंने चिकन को पतला और लंबा इस तरह से काट लिया है। पहले मैंने चिकन में दो टेबलस्पून जितना सफ़ेद सिरका डाला, उसमें एक टीस्पून जितना salt और अच्छे से मिक्स कर लिया चिकन में दोनों ही चीज़ों को और आधे घंटे के लिए रख दिया था। आधे घंटे के बाद चिकन को अच्छे से वॉश किया और ये अभी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये वॉश की हुई चिकन है बिल्कुल अच्छे से। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है, इससे चिकन बहुत ही जूसी टेंडर बनती है। गलावट का काम भी ये स्टेप बहुत अच्छे से कर देता है। अभी हम मसाला डालना शुरू करेंगे। तो दो टेबलस्पून जितना सबसे पहले मैंने डाला है अदरक और लहसुन का paste, one and half teaspoon जितना salt डाल दिया, एक टीस्पून जितना red chilli powder और एक टेबलस्पून जितना कुटी हुई काली मिर्च डाल दी। आप चाहो तो रेडीमेड black pepper powder जो आता है वो भी यूज़ कर सकते हो। अच्छे से मैंने मिक्स किया। मुझे लाल मिर्च थोड़ी कम लगी तो मैंने एक टीस्पून जितना लाल मिर्च का पाउडर और ऐड किया और एक टीस्पून जीरे और धनिया का पाउडर भी ऐड कर दिया। अच्छे से हाथों से मैंने मिक्स कर लिया। आप चाहो तो इसे मैरिनेट कर सकते हो या तो डायरेक्टली भी इसे बना सकते हो। अभी यहाँ पर मैंने एक आटा प्रिपेयर करना है, तो एक कप जितना ले लिया है मैदा, जो कि 250 ग्राम जितना है। अभी मैदे की आधी क्वांटिटी में लेना है आपको चावल का आटा या तो फिर कॉर्नफ्लोर या तो ararot, ये तीनों में से आप कोई भी एक चीज़ ले लो मैदे से आधी क्वांटिटी में। तो आधा कप जितना मैंने लिया है चावल का आटा यहाँ पर, जो कि 125 ग्राम के करीब है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक टेबलस्पून जितनी सूंठ, जो जिंजर पाउडर आता है वो, एक टीस्पून जितना नमक ऐड कर दिया और एक टीस्पून जितना ही लाल मिर्च का पाउडर। अभी सारी चीज़ों को अच्छे से चम्मच से मैं मिक्स कर लूँगी। और अभी यहाँ पर सेटिंग कुछ इस तरह से रखी है कि आटा है और उसके बाजू में एक भगोने में ठंडा पानी ले लिया है। अभी ये हमारी चिकन है जिसको अच्छे से मैंने मैरिनेट किया था आधे घंटे के लिए। तो इसे मैं पहले आटे में सबसे पहले अच्छे से कोट करूँगी। आपने सिर्फ ऊपर से ही कोट नहीं करना है चिकन को, बल्कि इस तरह से चिकन में आटा लगाना है कि अंदर के हर एक रेसे में आटा पहुँच सके। तो बिल्कुल आप हाथों के मोशंस देख पा रहे होगे। अभी दबा दबा कर मैंने चिकन को अच्छे से आटा अंदर तक मैंने लगाया है।
और जैसे ही लग जाएगा अच्छे से आटा, तकरीबन एक मिनट के लिए मैंने ऐसा किया था। बाद में मैंने इसे पानी में डाला, पाँच से छः सेकंड्स मैंने रहने दिया पानी में ही चिकन को। और पानी से निकाल कर सारा पानी निथार कर मैंने दोबारा इसे आटे में डाला चिकन को। और दोबारा से हमें वैसे ही करना है जैसे हमने पहले ही किया था, अच्छे से आटा लगाना है चिकन में। ऐसे करना है कि चिकन और आटा जो है वो बिल्कुल एक हो जाए, बिल्कुल भी अलग-अलग ना रहे, कोटिंग आटे की अलग ना रहे बल्कि एक हो जाए चिकन के साथ। तो ये देखो बिल्कुल अच्छे से आटा लग गया है। सारे ही चिकन में मैं इस तरह से आटा लगाऊंगी और प्लेट में रखती जाऊंगी। तो आप देख रहे हो हमारी चिकन कैसी नज़र आ रही है, बढ़िया सा टेक्सचर आया इसके ऊपर। जब सारी चिकन इस तरह से रेडी हो जाएगी तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है हाई फ्लेम पर। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा फ्लेम को मैं लो मीडियम कर दूँगी और चिकन को डालूँगी तेल में। और लो मीडियम फ्लेम पर ही मैं चिकन को फ्राई कर लूँगी अलटते पलटते हुए। तो तकरीबन तीन से चार मिनट में चिकन हमारी अंदर तक गल जाएगी। तो बस आपको बीच-बीच में इसे थोड़ा टर्न करते रहना है, इसकी साइड्स जो है वो चेंज करती रहनी है। और जो चिकन का कलर है वो बिल्कुल हल्का ब्राउन रखना है, ज़्यादा लाल या ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है क्योंकि ये पकौड़े जैसे दिखने लगेंगे वरना बाद में। तो आपने लाइट ही कलर रख-, रखना है। तीन से चार मिनट के बाद जब चिकन अच्छे से फ्राई हो जाएगी तो मैं इसे तेल से निकाल लूँगी अच्छे से तेल झाड़ कर। तो आप देख सकते हो इसका कलर कैसा है, बिल्कुल हल्का गोल्डन ब्राउन और इसके ऊपर बहुत ही क्रिस्पी सा मज़े का लेयर है और अंदर से सॉफ्ट और जूसी है हमारी चिकन। तो आप यहाँ पर बिल्कुल पास से देख सकते हो चिकन का क्रिस्पी सा लेयर है ऊपर और अंदर से हमारी चिकन बहुत ही जूसी और टेंडर है। आप इसे mayonnaise और केचप के साथ भी ऐसे ही खाओगे ना ये चिकन को तो बहुत मज़े की लगेगी। आप देख सकते हो चिकन अच्छे से अंदर तक गल चुकी है। अभी यहाँ पर mayonnaise का हम एक डिप रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पाँच टेबलस्पून जितना mayonnaise लिया है, उसमें दो टेबलस्पून जितना red chilli sauce डाला है और एक टेबलस्पून जितना tomato ketchup. अच्छे से मिक्स करके मैंने इसे रख दिया साइड पर। पत्ता गोभी को पतला और लंबा काट लिया है, आप चाहे तो lettuce या तो फिर iceberg का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अभी burger के buns ले लिए हैं और उसके ऊपर जो हमने mayonnaise की डिप बना के रखी थी वो हम स्प्रेड कर देंगे बिल्कुल अच्छे से।
और इसके ऊपर हम रख देंगे हमारा पत्ता गोभी, जो सैलेड के पत्ते हैं वो, और हमारी जो चिकन हमने फ्राई करके रखी थी वो रखेंगे। आप चाहो तो चिकन के, चिकन को कट करके बर्गर के बन की साइज़ के हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो। अभी इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ मलाई, घर की जमा की हुई। आप चाहो तो अमूल फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हो। मलाई से टेस्ट बर्गर का इतना गज़ब का आता है ना, मैंने भी पहली बार बर्गर में मलाई यूज़ की है, लेकिन सारे फैमिली मेम्बर्स को इतना पसंद आया ना ये बर्गर इस मलाई की वजह से ही। चीज़ वगैरह को भी बिल्कुल फेल कर देती है, तो मलाई ज़रूर ड्रिज़ल करना, जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ। अच्छे से ड्रिज़ल कर लिया मैंने बहुत सी मलाई। इसके ऊपर दोबारा से बन रख दिया और ये हमारा बर्गर खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप ज़रूर ट्राई करना, बाहर का बर्गर भूल जाओगे, ये इतना मज़े का बनता है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।